सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने परिवार Bankpur बाय Exampur पर। हम हैं Exampur, कलम से क्रांति। तो दोस्तों ये आपका जो फेवरेट शो है, इसमें आज से एक नई सीरीज शुरू हो गई है दोस्तों। इस लास्ट 3 मंथ के करंट अफेयर यानी अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, यानी सबसे मारक हमला अब आज से शुरू होने वाला है। सबसे ताबड़तोड़ बैटिंग दोस्तों आज से शुरू होने वाली है। आज थंबनेल में अपडेट नहीं हो पाया, लेकिन कल से मैं थंबनेल में भी इसको अपडेट करा दूंगा कि भाई अब यहां से अगस्त से अक्टूबर तक का बेस्ट 200 प्लस सीरीज यहां पे स्टार्ट हो रही है दोस्तों। तो फटाफट यहां पर शेयर करना शुरू कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों को ये इन्फॉर्मेशन दे दीजिए और सेशन को लाइक भी कर दीजिएगा दोस्तों कि भाई piyush sir यहां पे पढ़ा रहे हैं बेस्ट 200 प्लस, जिसने लास्ट ईयर इतनी सफलता आपको दिलाई, इस साल भी हम इसी मेहनत के साथ लगे हुए, इसी संकल्प के साथ लगे हुए हैं। तो हमारे best 200 plus current affair के इस यज्ञ में आहुति आपको भी डालनी है, इसे शेयर करके दोस्तों, इसे शेयर करके लिंक को कॉपी कीजिए, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक जहां भी आप हैं वहां शेयर कर डालिए और अपने सभी दोस्तों को बताइए कि Bankpur बाय Exampur को सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों ये हमारी छोटी सी शुरुआत भले है, लेकिन हमारे जज्बे और हौसले उन्हीं की तरह हैं जो बड़े बड़े चैनलों के होते हैं। लेकिन हम जो है आपको ये आश्वासन देते हैं कि सिलेक्शन यहाँ से मिलेगा तो ये भी एक बड़ा चैनल होगा। आपको बस अपने piyush sir के इस कहा जाए कि इस भागीरथ प्रयास को सपोर्ट करना है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को, लोगों को यहाँ पर जोड़ना है। बस ये मजा देंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, thank you lotus जी। चलिए thank you सभी लोगों को, विनीता कुमार, नितेश, विजय, आरजे कुमार और सभी लोग इसे शेयर कर दे दोस्तों। तो बिल्कुल 12 बजे ये क्लास होगी और 8 बजे यहाँ पर डेली करंट अफेयर होता है। डेली करंट अफेयर की क्लास को आपको मिस नहीं करना है। आज मैं लास्ट में आज के करंट अफेयर की महत्वपूर्ण सुर्खियां भी आपको बताऊंगा, क्वेश्चन के रूप में आपको होमवर्क में भी दूंगा। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, green edge project funded by global environment facility has been launched in which state? यानी ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी द्वारा वित्त पोषित ग्रीन एजी परियोजना किस राज्य में शुरू की गई, ये आपको यहां पे बताना। अच्छा, अक्टूबर का जो मैंने करंट अफेयर आपको बेस्ट कराया था वो संडे की मैराथन में कराया है। यहां हम अगस्त से शुरू कर रहे हैं, लेकिन संडे की मैराथन में हमने आपको कराया है अक्टूबर वाला, तो वो संडे की मैराथन आप लोग जरूर देख लीजिएगा। पहली ही क्लास मिल जाएगी 8 से 10 वाली, पहली ही क्लास आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो बिल्कुल आइए देखते हैं यहां पर आंसर क्या है। तो बिल्कुल यहां पर आंसर है मिजोरम में ये फैसिलिटी शुरू की गई है। इस परियोजना को पश्चिम मिजोरम के डंपा टाइगर रिजर्व और यहाँ पे थॉरटनगम वन्य जीव अभ्यारण्य, यानी कि अगर बात की जाए कि थोरंगटलांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पर ये शुरू किया गया है। 30 गांवों को जो है सुविधा अच्छी देने के लिए 30 गांवों को ये कवर करेगा। मिजोरम उन 5 राज्यों में शामिल है जहां green edge project global environment facility GEF द्वारा वित्त पोषित की जा रही है। बाकी अन्य राज्य कौन कौन से हैं दोस्तों? मध्य प्रदेश है, उड़ीसा है, राजस्थान है और उत्तराखंड है। और पांचवा राज्य कौन सा है? पांचवा राज्य हमारा मिजोरम है। पांचवा राज्य कौन सा है? पांचवा मिजोरम है। क्लियर है? चलिए, किस शहर के 3 मेट्रो स्टेशनों का नाम बदलकर CN Annadurai, MG Ramachandran और जयललिता के नाम पर रखा गया है? जयललिता जी के नाम पर रखा गया है। मैं ये कैसे दिख रहा है? हेलो, मेरी आवाज आ रही है? मैं दिख रहा हूं तो यहाँ पे फटाफट आप लोग बता दीजिएगा कि यस सर सब दिख रहा है और सही चल रहा है, है ना? भाई मैं घबरा जाता हूं, तुम लोग को नहीं देख पाता हूं तो, है ना? तो यार बहुत बढ़िया। चलिए तो बताइए, फरवरी से जून 2020 की अवधि के लिए नीति आयोग द्वारा रैंक किए गए एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की सूची में किस जिले ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है दोस्तों? ये आपको बताना। फरवरी से जून की अवधि के लिए नीति आयोग द्वारा रैंक किए गए एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट वो होते हैं जिनको आगे बढ़ाना है, जो बहुत टॉप किया है दोस्त। हाय भाई, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। आगे बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले ने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। रिभोई, मेघालय के रिभोई ने और उत्तर प्रदेश के बहराइच ने क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान को प्राप्त किया है। रिभोई सेकंड स्थान पर आया है, बहराइच तीसरे स्थान पर आया है दोस्तों। और इसमें क्या क्या चीजें ली गई थी? Health, nutrition, education, agriculture, water, financial inclusion, skill development और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, ये सभी क्षेत्रों में जहां बेहतरीन काम हुए थे उनमें रैंकिंग को रखा गया। उस रैंकिंग में जो है बिल्कुल छत्तीसगढ़ का बीजापुर फर्स्ट पोजीशन पर आया है। छत्तीसगढ़ का बीजापुर किस पोजीशन पे आया है दोस्तों? फर्स्ट पोजीशन पर आया है। क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। अगला है, फ्रांस से 5 राफेल फाइटर जेट का पहला जत्था भारत के किस वायुसेना अड्डे पर उतरा? अच्छा, आपको यह भी बताना है उस स्क्वाड्रन का नाम क्या था। उस स्क्वाड्रन का कुछ क्वेश्चन ये आपको अपने पास से देने हैं। स्क्वाड्रन का नाम क्या था जिसमें ये शामिल हुआ है, ठीक है, एक ये नाम बताना है आपको।
उसके बाद आपको बताना है कि 5 राफेल आए थे, है ना, 36 में से 5 आए थे, लेकिन जब भारतीय सीमा में पहुंचे तो 7 जेट विमान दिख रहे थे हमें। तो 7 में से वो 5, यानी 7 में से 5 गया, वो 2 जो हैं वो जो इसको स्क्वाट करके लाए हैं, जो उसको पूरी तरीके से सुरक्षित करके इन पांचों राफेल को लेके आए, वो 2 जेट विमान कौन से थे, वो 2 जेट विमान कौन से थे? तो ये आपका होमवर्क क्वेश्चन भी हो सकता है, जो लोग बाद में देखेंगे अपने कमेंट में बताएंगे तो उनको अगले दिन मैं स्क्रीनशॉट लेकर के उनके नाम भी बताऊंगा। यार तुम लोग करते नहीं हो कमेंट यार, बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस अगर देखा जाए कि आप लोग का कमेंट करने में रहता है। यार कमेंट करने में क्या जाता है भाई, आपको जो मैं होमवर्क क्वेश्चन दे रहा हूं उसको कमेंट कीजिए, अगले दिन मैं आप लोगों को भाई पुरस्कृत भी करूंगा। आज मैं देख रहा था कि मैं बोलता हूं तो कितने लोग कमेंट करते हैं, मैंने 2-3 वीडियो देखे यार, कमेंट आप लोगों के नहीं थे। मैं किस चीज़ का स्क्रीनशॉट लेके आऊं बताइए, जो मेरे होमवर्क क्वेश्चन थे वो कहीं से भी दिख ही नहीं रहे थे। ठीक है, इस बात समझ में आ रही है? चलिए, तो बिल्कुल कहां पर उतरा था ये? अंबाला एयरबेस पर उतरा था। कहां उतरा था? अंबाला एयरबेस पर उतरा था। क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए अब यहां पे पूरी न्यूज देखते हैं। यहां पे मैंने कुछ क्वेश्चन पूछे थे, देखते हैं कितने लोग यहां पे सही जवाब दे रहे हैं। <coughs> 3 सिंगल सीटर, 2 डबल सीटर आया था। सुखोई MK-31 ने इसे जो है कि स्कॉट किया था। VN प्रसाद बिल्कुल सही बता रहे हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। तो फ्रांस के डसॉल्ट, देखिए उस कंपनी का भी नाम याद रखिएगा, देश का भी नाम, कहां से हमें राफेल मिला है, बहुत बवाल भी हुआ था, चौकीदार वाला मूवमेंट भी चला था, फ्रांस से हुआ है। किस कंपनी ने दिया है? डसॉल्ट एविएशन ने दिया है। 36 राफेल आने हैं, जिसमें से पहले 5 आए हैं दोस्तों। 29 जुलाई को आए हैं, अंबाला एयरबेस में आए हैं। अंबाला एयरबेस कहाँ है? हरियाणा में है। बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर यहाँ पे मिलेंगे और यहाँ से क्वेश्चन जरूर आएगा, कुछ भी आ सकता है। एक रात के लिए ये कहाँ रुका था? ये पांचों संयुक्त अरब अमीरात के अल डाफरा एयरबेस पर रुका था। यूएई के अल डाफरा बेस पर एक रात रुका था। ये भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और उसके बाद 3.5 घंटे में यूएई से यहां आ गया है ना। और गोल्डन स्क्वाड्रन, गोल्डन एरो में किस स्क्वाड्रन में उसने जो है कि पार्टिसिपेट किया, यानी कि किस में कमीशन हुआ, किस में शामिल हुआ, तो गोल्डन एरो में शामिल हुआ है। किस में शामिल हुआ है? गोल्डन एरो में शामिल हुआ है। ठीक है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, ये सारी चीजें आप याद रखिएगा। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया।
PM Modi virtually inaugurated new Supreme Court building of which country? PM Modi ने किस देश के नए सुप्रीम कोर्ट भवन का उद्घाटन किया है? पीएम मोदी ने किस देश के नए सुप्रीम कोर्ट भवन का उद्घाटन किया है दोस्तों, फटाफट बताइएगा। और इस देश से पिछले बार आईबीपीएस पीओ में क्वेश्चन भी आया था। उस देश के प्रेसिडेंट नए नए बने थे, क्योंकि उस देश में भोजपुरी बोली जाती है, सेकंड सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा भोजपुरी है। प्रेसिडेंट वहां का पूछा था और वहां के प्रेसिडेंट बने थे दोस्तों पृथ्वी राज सिंह रूपन। पृथ्वीराज सिंह रूपन यहाँ के राष्ट्रपति बने थे उस देश के। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा था पिछली बार आईबीपीएस पीओ में कि अब भाई भारतीय लोग हैं यार, भोजपुरी पूरी बोली जाती है, तो बिल्कुल वहां पर उसका नाम, और वहां के राष्ट्रपति भी भारतीय मूल के हैं, प्रधानमंत्री भी भारतीय मूल के हैं, है ना। तो यहां पर ए ऑप्शन मॉरिशस, मॉरिशस, अच्छा मॉरिशस की अगर देखी जाए करेंसी भी रुपीज है, मॉरिशस की करेंसी भी रुपीज है और इसकी कैपिटल है पोर्ट लुइस, पोर्ट लुइस इसकी कैपिटल है, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे देखते हैं पूरी न्यूज क्या है। पूरी न्यूज डिटेल में भी हम लोग देखते हुए चलेंगे दोस्तों। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके मॉरिशस के समकक्ष, समकक्ष मतलब वो भी पीएम है, समकक्ष मतलब वो भी पीएम है। प्रेसिडेंट का नाम अभी आपने जाना, अब यहां पे वो कौन है? प्रवीण जगन्नाथ। कौन है? प्रवीण जगन्नाथ। प्रवीण जगन्नाथ जी के पिताजी कौन है? अरविंद जगन्नाथ जी, जो राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों रह चुके हैं। उनको यहाँ पे पद्म विभूषण दिया गया था पिछली बार, पद्म विभूषण दिया गया था दोस्तों। तो इस तरीके से ये देश से हमारे बहुत करीबी संबंध है। तो प्रवीण जगन्नाथ वहां के पीएम का नाम है, ये भी याद रखिए। मॉरिशस में नए सुप्रीम कोर्ट भवन का उद्घाटन जो है इन्होंने किया, गिफ्ट किया है, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की ओर चलते हैं फटाफट से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और किस देश के बीच पारंपरिक चिकित्सा और होम्योपैथी के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, एमओयू साइन किए हैं। एमओयू का मतलब होता है दोस्तों कि अभी जो है डील इनिशियल स्टेज पर है, ठीक है। तो एमओयू साइन किए हैं, फटाफट बताइएगा, होम्योपैथिक के लिए और चिकित्सा के लिए।
और बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का, बिल्कुल सही जवाब है Zimbabwe. Zimbabwe is the right answer. तो जिम्बाब्वे बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने किया, जिम्बाब्वे, हरारे। और वहां भी रुपया चलता है, भारत का रुपया वहां चलता है दोस्तों। जिम्बाब्वेन डॉलर वहां की करेंसी है। वहां पे इतनी महंगाई बढ़ गई कि बिलियन डॉलर, ट्रिलियन डॉलर का नोट छापना पड़ा था। तो वो दूसरे देशों की करेंसी को भी यूज करते हैं। तो भारत का रुपया भी वहां पे लीगल टेंडर मनी है। भारत का रुपया भी जिम्बाब्वे में, भूटान में, नेपाल में लीगल टेंडर मनी है, इन तीन देशों में दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पीएम मोदी के निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? पीएम मोदी को नहीं है, पीएम मोदी के। को और के में देखिए कितना अंतर हो जाता है। को और के में अंतर हो जाएगा। पीएम मोदी को निजी सचिव नियुक्त किया गया और पीएम के निजी सचिव नियुक्त किया गया, तो देखिए कितना अंतर हो जाएगा। तो बिल्कुल निजी सचिव किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों? तो हार्दिक सतीश चंद्र शाह, हार्दिक सतीश चंद्र शाह को नियुक्त किया गया है। ठीक है, कपिल देव त्रिपाठी जी जो है वो प्रेसिडेंट के हैं। किसके हैं? प्रेसिडेंट हमारे जो है रामनाथ कोविंद जी के सचिव हैं और ये हमारे पीएम के सचिव हैं, पीएम के सचिव हैं। ठीक है, टीएस तिरुमूर्ति यूनाइटेड नेशन में हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं, हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं, हमारे प्रतिनिधि हैं, है ना। ठीक है, क्लियर। इसके पहले सैयद अकबरुद्दीन थे, है ना। चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ट्रिपल तलाक, तत्काल ट्रिपल तलाक के खिलाफ कानून बनाया गया था एक साल पहले और उसकी पहली वर्षगांठ मनाने के लिए अब ये दिन हमेशा जो है मुस्लिम महिला अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाएगा। हर दिन, हर साल जो है इसको मनाया जाएगा मुस्लिम वुमेन राइट्स डे। देखिए भाई, ये जो बड़ी जिंदगी होती थी महिलाओं की, ऐसी ही कष्टप्रद होती है, हमेशा पर्दे में और हमेशा जो है बंध के रहो। अब उसमें एक ये भी था कि मुस्लिम महिलाएं जो है कि जवानी से लेके बुढ़ापे तक एक डर के साए में जीती थी। बच्चे बड़े हो जाते थे तब तक कि मेरे पति को गुस्सा ना आ जाए, कभी गुस्सा ना दिला दूं कि वो 3 बार तलाक बोल देंगे तो तलाक हो जाएगा और उनको घर छोड़ना पड़ जाएगा। इस तरीके से महिलाएं बहुत परेशान होती थी और कई मुस्लिम देशों ने इस कानून को ख़त्म कर दिया, कई देशों, मुस्लिम देशों ने ख़त्म कर दिया, पाकिस्तान तक में नहीं है।
तो फिर भारत केवल केवल वोट के चक्कर में ये कर रहा था और महिलाएं प्रताड़ित हो रही थी। तो महिलाओं को यहाँ पर मुख्तार अब्बास नकवी जी इसके मंत्रालय देखते हैं, इन्होंने ये डिसाइड किया कि भाई ये कानून बनाया जाए और इस कानून के जो पहली एनिवर्सरी पर इन्होंने मुस्लिम वुमेन राइट्स डे यहाँ पे घोषित किया, मुस्लिम वुमेन राइट्स डे घोषित कर दिया है। ठीक है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। तो आंसर क्या बनेगा? 1 अगस्त। 1 अगस्त को यहाँ पर हमेशा मुस्लिम वुमेन राइट्स डे, और ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट डे बन जाएगा। ठीक है, क्लियर है? चलिए, 4 और राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर, मणिपुर, नागालैंड और उत्तराखंड को शामिल करने के बाद अब कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में one nation one ration card योजना जो है लागू हो गई है। One nation one ration card योजना पहले पायलट मोड पे कुछ राज्यों में शुरू हुई थी, है ना, <clears throat> Gujarat, Maharashtra और आंध्र प्रदेश और ये जो है कर्नाटक, ऐसे जो है कि 4 राज्यों में शुरू हुई थी और फिर जो है धीरे धीरे इस और राज्यों में लागू करते चले गए और अब ये 4 राज्यों में और लागू किया गया, जिसके बाद टोटल राज्यों की जो संख्या है one nation one ration card में क्या है, 24 पहुंच गई है, 24 राज्यों में पहुंच गई है। दोस्तों अगर ये देखा जाए कि one nation one ration card क्या है, कि बिहार का मजदूर अगर मुंबई में जाकर के नौकरी कर रहा है, मजदूरी कर रहा है, तो उसके गांव का राशन कार्ड मुंबई में नहीं चलता था, है ना, वो गुजरात में नहीं चलता था। तो अब जो है उसका राशन कार्ड बिहार का है, वो पूरे देश भर में कहीं भी जाके मजदूरी करे उसको जो है वो 5 किलो अनाज इस समय मिलेगा। 5 किलो अनाज और 1 किलो चना, वो नवंबर तक बढ़ाया गया। नॉर्मली 2 किलो अनाज और 1 किलो चना मिलता है। ठीक है, क्लियर है? चलिए, तो 24 राज्यों में इसे किया गया। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, किस देश ने अरब दुनिया का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र लॉन्च किया है? यानी अरब देशों के पास इतना तेल हुआ करता है कि उनको परमाणु ऊर्जा संयंत्र की जरूरत ही नहीं होती, लेकिन एक पहले गल्फ कंट्री ने, पहले अरब देश ने जो यहां पर लॉन्च कर दिया है परमाणु ऊर्जा संयंत्र। किसने लॉन्च कर दिया? परमाणु ऊर्जा संयंत्र लॉन्च कर दिया गया। क्लियर है? तो अब आपको यहां पे बताना है वो देश कौन सा है। तो वो देश जो है यूएई है, यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। संयुक्त अरब अमीरात अमीरों से, सल्तनतों से मिलके बना है, 7 सुल्तानों के सल्तनतों से मिलके बना है, जिसमें दुबई भी एक सल्तनत है, अबू धाबी भी एक सल्तनत है। तो अबू धाबी ही जो है कि यहाँ की कैपिटल भी है, है ना। तो बिल्कुल, तो ये बिल्कुल आपका सही आंसर, दिरहम <coughs> अबू धाबी।
उस कंपनी का नाम बताइए जो सऊदी अरामको को पीछे छोड़ दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई। भाई दुनिया की मार्केट कैपिटलाइजेशन में सबसे ज्यादा बड़ी कंपनी अगर मार्केट शेयर्स को देख लिया जाए, शेयर प्राइसेस को भी ऐड कर दिया जाए, अगर भारत की बात की जाए तो भारत में रिलायंस इंडस्ट्री सबसे ज्यादा मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली है, फिर टीसीएस है और फिर एचडीएफसी है। लेकिन अगर दुनिया की बात की जाए तो पहले नंबर पे सऊदी की अरामको कंपनी हुआ करती थी। आपको अगर याद हो तो सऊदी अरब पे इस अरामको कंपनी के तेल भंडारों पर यमन ने हमला किया था। तो आपको अगर याद होगा तो सऊदी अरब के तेल भंडारों पर यहाँ पर अरामको कंपनी का जब आईपीओ आया था, दुनिया का सबसे बड़ा आईपीओ जो है घोषित हुआ था। अरामको कंपनी जाने कितने देशों की जीडीपी से बड़ा टर्नओवर है अरामको का। अब अरामको दूसरे नंबर पे आ गई और पहले नंबर पे भाई कौन आ गई है? एप्पल आ गई है। कौन आ गई है? एप्पल आ गई है, है ना। ये भी बड़ा ऊंचे ऊपर नीचे होता है, फ्लक्चुएट होता है, क्योंकि ये शेयर पर डिपेंड करता है। अभी शेयर में इतने ज्यादा फ्लक्चुएट हुआ था रिलायंस इंडस्ट्री कि मुकेश अंबानी चौथे सबसे अमीर आदमी बन गए थे दुनिया के, है ना। चलिए, क्योंकि भी जियो के भी शेयर बेचे, रिलायंस रिटेल के भी शेयर बेचे, रिलायंस इंडस्ट्री के भी शेयर बेचे, इतने ज्यादा इन्वेस्टर मिल गए कि भाई इनकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ गई, लॉकडाउन का सबसे ज्यादा फायदा इन्होंने ही उठाया। तो बिल्कुल एप्पल। तो बिल्कुल दोस्तों आइए आगे देखते हैं। आरबीआई के किस पूर्व गवर्नर को Great Eastern Shipping Company Limited का अतिरिक्त और स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया गया है, यानी कि additional director and independent director नियुक्त किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आरबीआई के पूर्व governor Great Eastern Shipping Company के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बन गए हैं और उनका नाम क्या है दोस्तों? उनका नाम है आरबीआई के 24वें governor Urjit Patel Great Eastern Shipping Company के एडिशनल डायरेक्टर बन गए हैं और एक NIPFP के भी ये हेड बन गए हैं, National Institute of Public Finance and Policy, National Institute of Public Finance and Policy, National Institute of Public Finance and Policy के भी हेड हैं। उर्जित पटेल ने अभी अपनी एक बुक भी लिखी है जिसका नाम है ओवरड्राफ्ट। ओवरड्राफ्ट नाम से उन्होंने अपनी एक बुक भी लिखी है। तो ये उर्जित पटेल जी जिन्होंने रिजाइन कर दिया था सेक्शन 7 विवाद में, जब उनसे मांगा गया था कि आरबीआई के पास 1,76,000 करोड़ रुपए का रिजर्व है, वो भारत सरकार ने मांगा था, डिविडेंड की मांग की थी, पीसीए हटाने को कहा था, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन 12 बैंकों पे से, तो उर्जित पटेल ने रिजाइन दे दिया था, है ना। और अब जो है इनको जो है NIPFP का हेड बनाया गया है और ग्रेट ईस्टर्न शिपिंग कंपनी ने इनको अपने इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के रूप में चुना है। ये IMF के भी चीफ इकोनॉमिस्ट रह चुके हैं, IMF के भी चीफ इकोनॉमिस्ट रह चुके हैं।
बिल्कुल, saving the Indian saver, overdraft का पूरा बुक का नाम है saving the Indian saver, saving the Indian saver. चलिए अब अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सुना, मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी सुनी, आपने द्रोणाचार्य अवार्ड सुना, अर्जुन अवार्ड सुना, सब अवार्ड सुना जितने भी खेल पुरस्कार होते हैं, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार। लेकिन जब पेपर टफ बनता है ना तो ऐसे पूछ लेता है, गोवा में फिल्म फेस्टिवल हुआ, बताइए उसके ज्यूरी में हेड कौन था, बताइए राष्ट्रीय पुरस्कार में जो है ज्यूरी में हेड कौन था, बताइए खेल पुरस्कारों में जो है गठित चयन समिति के अध्यक्ष कौन है। ऐसे क्वेश्चन बहुत ही कॉमन होते हैं, जब आपको एग्जामिनर आपके साथ खेलने पे आता है तो ये क्वेश्चन आपको देता है। तो बिल्कुल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फटाफट लाइक यार क्यों नहीं है लाइक यार, जितने लाइव उतने लाइक, जितने लाइव उतने लाइक तो होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए यार? क्या यार, लाइव चैट को क्रॉस करिए और पहले ब्लू कर दीजिए, ये थम्स अप जो है ना उसको ब्लू कर दीजिए यार, है ना। चलिए चलिए बहुत बढ़िया। शिरीन जहान करे सर क्या आपने फाइनेंशियल अवेयरनेस क्लास बंद कर दी? नहीं, मेरी 2 बजे से 3 बजे तक Exampur ऐप पर हो रही है, लेकिन अभी जो है कुछ प्रॉब्लम है स्टूडियोज़ की और कुछ दिक्कत है दोस्तों। 25 तारीख के बाद से हमारी क्लास रेगुलर फिर से शुरू हो जाएगी, फाइनेंशियल अवेयरनेस वाली फिर से शुरू हो जाएगी। अरे वो कैसे छोड़ सकते हैं यार, वही तो अपनी जान है, वही तो अपना यूएसपी है, वही तो अपना जो है कि कोर जो है बैंकिंग ही तो है यार, क्या क्या कहते हो, वो कैसे छोड़ देंगे। मैं सोच रहा हूँ इसी सेशन के लास्ट में भी मैं कुछ बैंकिंग के आप लोगों के डाउट्स लिया करूँ, कैसा रहेगा बताइए। तो भाई यहाँ पर समिति के अध्यक्ष कौन है? सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज मुकुंदम शर्मा, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज मुकुंदम शर्मा। राज प्रताप करे सर मैंने शेयर भी कर दिया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलिए तो बिल्कुल यहाँ पर मुकुंदम शर्मा आंसर है, यहाँ पर इसको सही कर लीजिएगा, यहाँ पर ई नहीं है, मुकुंदम शर्मा, मुकुंदम शर्मा सी है भाई, है ना, मुकुंदम शर्मा सी ऑप्शन है, ठीक है। अच्छा चलो ठीक है, देखते हैं क्या हुआ है उसमें, देखेंगे। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं, अगले प्रश्न पर चलते हैं। सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस मुकुंदम शर्मा समिति के अध्यक्ष हैं। सदस्यों में वीरेंद्र सहवाग, सरदार सिंह, मोनालिसा बरुआ मेहता, दीपा मलिक, वेंकटेशन देवराजन सहित भारतीय खेलों के क्षेत्र में प्रतिष्ठित नाम शामिल है। डिटेल्ड बेस ले लेके आता हूं कि पता नहीं कौन सा क्वेश्चन पूछ ले। इस समिति में और कौन कौन से सदस्य है, तो दीपा मलिक है, वेंकटेशन देवराजन है, मोनालिसा बरुआ मेहता हैं और सरदार सिंह हैं और वीरेंद्र सहवाग भी हैं। तो अलग अलग क्षेत्रों के सारे महारथी यहाँ पर इस समिति में लिए गए हैं यार, तो इसीलिए तो अच्छा खासा अवार्ड जो है इस बार डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है, है कि नहीं। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। इन which state एक मास्क अनेक जिंदगी कैंपेन हैज बीन लॉन्च्ड? किस राज्य में एक मास्क अनेक जिंदगी अभियान शुरू किया गया है? एक मास्क, कमलेश नगरवाल आप नहीं सुधरेंगे, है ना। <laughs> दो बार लाइक नहीं करो भैया, एक ही बार करो, ब्लू करके छोड़ दो, है ना। ब्लू है पानी पानी, समझेगा कि नहीं, ग्रे नहीं करो उसको, ब्लू करो। तो किस राज्य में एक मास्क अनेक जिंदगी अभियान शुरू किया गया है दोस्तों? यहां पर आंसर क्या बनेगा आपका, कंप्यूटर महोदय बताइए। मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश भाई, मध्य प्रदेश, शिवराज सिंह चौहान, आनंदीबेन पटेल। तो भाई इन्होंने तो बहुत सारे काम किए हैं, चौथी बार फिर से मुख्यमंत्री बन गए। किस मंत्रालय को IT सक्षम छात्रवृत्ति योजनाओं के माध्यम से आदिवासियों के सशक्तिकरण के लिए 66th scotch gold award मिला है दोस्तों? अच्छा, शिवराज सिंह चौहान जी पहले ऐसे मुख्यमंत्री हैं या पहला ऐसा राज्य है मध्य प्रदेश जहां पर NRACET को लागू करने का बोल दिया गया है उस राज्य सरकार के द्वारा कि जो केंद्र NRACET लेके आई है, national recruitment agency common eligibility test, वो मध्य प्रदेश के राज्य सरकार के भी सारी वैकेंसी पर लागू होगा। मध्य प्रदेश की राज्य सरकार के सभी वैकेंसी पर लागू होगा। देखो ये होता है लाइक खटाखट खटाखट करके मेरे प्यारे बच्चे बढ़ाते चले गए, है ना। उसमें दो ऐसे लोग भी हैं जो जलने वाले हैं, वो भी देख रहे हैं, तो भाई <laughs> बहुत बढ़िया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्कॉच गोल्ड अवार्ड किसने जीता है? तो स्कॉच गोल्ड अवार्ड जीता है जनजाति मामलों के मंत्रालय ने, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर ने, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर ने जीता है। ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, अगले प्रश्न पे चलते हैं। What is the theme of world breast feeding week 2020? विश्व स्तनपान सप्ताह 2020 के लिए थीम क्या था? तो ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर कौन है? अर्जुन मुंडा है, जो खुंटिया से चुन के आते हैं, ये बात याद रखिएगा, झारखंड से। ठीक है, तो ट्राइबल्स लोगों के लिए ही अच्छे काम इन्होंने किए हैं, इसीलिए जो है कि इस छात्रवृत्ति योजनाओं के माध्यम से आदिवासियों का सशक्तिकरण किया था, इसीलिए स्कॉच अवार्ड मिला है। पिछली बार मिला था दीनदयाल अंत्योदय योजना को स्कॉच अवार्ड मिला था, क्योंकि उन्होंने ट्राइबल्स को सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के माध्यम से रोजगार उपलब्ध कराए थे बहुत ज्यादा। वर्ल्ड बेस्ट फीडिंग डे की अगर बात करें दोस्तों, वर्ल्ड बेस्ट फीडिंग वीक की बात करें तो 1 अगस्त से 7 अगस्त के बीच में वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग डे मनाया जाता है, यानी अगस्त का फर्स्ट वीक, अगस्त का फर्स्ट वीक हमेशा बनाया जाता है ब्रेस्ट फीडिंग वीक। अब ब्रेस्ट फीडिंग वीक में क्या इस बार का थीम रहा है, तो वो क्या रहा है दोस्तों, वो रहा है support breast feeding, support breast feeding for a healthier planet. Healthier planet के लिए इसको सपोर्ट कीजिए, इसको बढ़ाइए दोस्तों, यहां पर ये थीम रहा है। ठीक है, क्लियर है? बिल्कुल इंजीनियर अभिषेक गुप्ता जी, बिल्कुल मैं अपने टेलीग्राम पर रोज पीडीएफ प्रोवाइड कर रहा हूं, बाकी लोग बताएं कि कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं। तो बिल्कुल मैं टेलीग्राम पर डेली पीडीएफ प्रोवाइड कर रहा हूं, ऐसी बात नहीं है। ठीक है, चलिए, which space agencies astronaut Bob Behnken and Doug Hurley returned safely from International Space Center after success SpaceX Demo 2 mission? यानी अंतरिक्ष यात्री दो हमारे विश्व के, पृथ्वी के, वापस सफलतापूर्वक अंतरिक्ष से वापस आ गए। यार एक बार कल्पना चावला जी नासा की तरफ से गई थी और उनका जो है ब्लास्ट कर गया था अंतरिक्ष यान और वो उनकी डेथ हो गई थी। तो कल्पना चावला जी को वो याद आ जाता है जब ऐसे किसी मिशन की बात आती है। तो सफल स्पेसएक्स डेमो 2 मिशन के बाद किस अंतरिक्ष एजेंसी के अंतरिक्ष यात्री, किस अंतरिक्ष एजेंसी के अंतरिक्ष यात्री बॉब बेकन और डग हर्ले स्पेस सेंटर से सुरक्षित वापस आ गए हैं दोस्तों? तो नासा, बिल्कुल यहां पर आंसर होगा नासा के स्पेस एक्स के डेमो 2 मिशन की ये सारी की सारी चीज है। ठीक है भाई, प्रीति प्राची पांडे जी का मदद कर दीजिए भाई, बाकी लोग प्राची पांडे जी के क्वेश्चन का सब लोग आंसर कर दीजिए। Which of the following countries has considered minting Gandhi coins to commemorate India independence coin? बताइएगा फटाफट से। इस क्वेश्चन से मैं कुछ क्वेश्चन और पूछूंगा आप लोगों से, कुछ क्वेश्चन अभी आप लोगों से और पूछना है मुझे। आपको यहां पे बताना निम्नलिखित में से कौन सा देश भारतीय स्वतंत्रता के आइकॉन को याद करने के लिए गांधी जी के सिक्के को ढाल रहा है, गांधी जी के सिक्के को ढाल रहा है दोस्तों। अच्छा, 75 का सिक्का, 75 का सिक्का किसकी याद में जारी किया गया, 100 का सिक्का किसकी याद में जारी किया गया, ये आपको बताना है। ये अभी रिसेंट की न्यूज से आपको बताना है, 75 का सिक्का किसके लिए जारी किया गया और 100 का सिक्का किसके लिए जारी किया गया। ठीक है, अब यहां पर अगर गांधी जी के सिक्के की बात हो रही है, 150 साल पूरे हुए गांधी जी के, तो बिल्कुल United Kingdom Britain, United Kingdom Britain यहां पर राइट आंसर है। यानी जिस गांधी जी ने किसको परेशान किया, यूनाइटेड किंगडम को परेशान किया, इनको अपने देश से बाहर किया और इन्होंने ही उनकी याद में सिक्का जारी किया कि देखिए ये होता है विरोध का तरीका, सत्य, अहिंसा, शांति का रास्ता है ना। वैसे गांधी जी को ब्रिटेन ने जो है कि कैसरे हिंद की उपाधि दी थी, कैसरे हिंद की उपाधि दी थी।
बहुत बढ़िया, ज्योतिरादित्य सिंधिया नहीं है यार, ज्योतिरादित्य सिंधिया नहीं है। 75 वाला जो है वो विजय राजे सिंधिया, जो वसुंधरा राजे की माता जी हैं, माधवराव सिंधिया की जो माता जी हैं विजय राजे सिंधिया थी, और ज्योतिरादित्य सिंधिया जो अभी भी कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुए हैं, उनकी दादी जी, उनके 75 का 100 का सिक्का जारी हुआ। सॉरी, यहाँ पे उल्टा मैंने जो है कि लिख दिया है, है ना, कोई नहीं, अपने पास सब जुगाड़ है। तो इनके लिए 100 का सिक्का जारी हुआ और 75 का सिक्का जारी हुआ है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के लिए, जिसका हेडक्वार्टर रोम में है, इटली में। और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने ही United Nation World Food Programme चलाया था दोस्तों, जिसे इस बार का नोबेल पीस प्राइज मिला है। इसका भी हेडक्वार्टर रोम इटली में ही है। तो फूड वाले जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं उन सबका हेडक्वार्टर रोम इटली में है। United Nation World Food Programme ने 100 मिलियन लोगों को 80 से ज्यादा देशों में भूखे लोगों को भोजन मुहैया कराया है दोस्तों, इसलिए इनको ये प्राइज मिला है। भाई लाइक करते चलिएगा, इसे शेयर करिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये पता चल सके कि भाई piyush sir यहां पर पढ़ा रहे हैं। बोरिस जॉनसन यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री हैं। ऋषि सुनक भारतीय मूल के जो हैं वो यूनाइटेड किंगडम के वित्त मंत्री हैं और प्रीति पटेल वहां की गृह सचिव हैं, होम सेक्रेटरी हैं। उस देश का नाम बताइए जिसने महिलाओं की विश्व टीम स्क्वैश चैंपियनशिप से अपना नाम वापस ले लिया है। महिलाओं की विश्व टीम स्क्वैश चैंपियनशिप से नाम वापस ले लिया है दोस्तों, वो देश कौन सा है? स्क्वैश में बहुत तेजी से हमारा देश आगे चल रहा था। वसुंधरा राजे की माताजी हैं, ठीक है, विजय राजे जी जो बीजेपी की फाउंडर सदस्य मानी जाती है, बीजेपी की फाउंडर सदस्य, ठीक है। माधवराव सिंधिया की माता जी हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया की दादी जी हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया की दादी जी हैं। तो बिल्कुल यहां पर आंसर है क्या? इंडिया। यहां पर इंडिया आंसर है, बिल्कुल इंडिया ने अपना नाम क्या किया है? वापस ले लिया, ठीक है। तो स्टैटिक फैक्ट अभी लोटस जी बहुत है, हमें जरूरत नहीं है इंडिया की करेंसी कैपिटल बताने की। Squash Racket Federation of India has withdrawn from the Women's World Team Squash Championship due to lack of preparation. Preparation की कमी थी, समय की कमी थी कोरोना की वजह से, क्योंकि ये मैच कहाँ होने वाला है? कुआलालंपुर मलेशिया में होने वाला है स्क्वैश का।
15 दिसंबर से होने वाला है दोस्तों, 15 से 20 दिसंबर। यह भी पूछा जा सकता है कहां पर होने वाला है, कब होने वाला है, जिससे भारत ने नाम वापस ले लिया है, तैयारी ही नहीं है। तो और अगर बात की जाए squash racket federation of India, squash racket federation of India की, तो इसके जो अध्यक्ष है वो कौन है? वो है देवेंद्र नाथ सारंगी। कौन है? देवेंद्र नाथ सारंगी हैं। और हेडक्वार्टर दिल्ली में नहीं है, मुंबई में नहीं है, कोलकाता में नहीं है भैया, साउथ इंडिया में है, चेन्नई में है। और स्क्वैश में ताबड़तोड़ करते हैं ऐसे, ठीक है। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। किस राज्य के मुख्यमंत्री दर्पण पोर्टल और मोबाइल ऐप को IT संस्थान एलाइट टेक्नोमीडिया द्वारा एलाइट एक्सीलेंस अवार्ड मिला है? किस राज्य के मुख्यमंत्री दर्पण पोर्टल और मोबाइल ऐप को, मुख्यमंत्री दर्पण पोर्टल को क्या मिला है दोस्तों? तो यहां पर IT संस्थान एलाइट टेक्नोमीडिया द्वारा एलाइट एक्सीलेंस अवार्ड मिला है। तो किस राज्य का ये मोबाइल ऐप है जिसने बेहतरीन काम किया है? तो ये छत्तीसगढ़ का ये मोबाइल ऐप है, मुख्यमंत्री दर्पण पोर्टल है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि मुख्यमंत्री दर्पण पोर्टल और मोबाइल ऐप किस राज्य का ऐप है, तो ये आपका छत्तीसगढ़ आंसर बन जाएगा, छत्तीसगढ़।